Hi, welcome to Math Solutions Foundation. इस वीडियो में concept of irrational numbers discuss करेंगे। This these all numbers lie in four and five. तो फोर और फाइव के बीच में हम नंबर्स फाइंड कर रहे हैं बस। पिछले वीडियो में मैंने रेशनल नंबर को लेकर के अच्छे से बताया है सब कुछ, यदि आप नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, Irrational Numbers क्या होते हैं और उन्हें नंबर लाइन पर कैसे फाइंड करें, कैसे हम फील करें कि आखिर जीरो वन के बीच में कहाँ है irrational numbers. Like this you can find infinite number of irrational numbers between this two. ये सारे के सारे यहीं लाई करते हैं। वन और टू के बीच में कौन कौन से Irrational Numbers हैं, कैसे फाइंड करेंगे? तो these are all irrational numbers which lies in between one and two. Two और थ्री के बीच में कौन कौन से हैं irrational numbers? This number also lies in this. तो आप चलिए समझते हैं। नंबर लाइन पर बहुत सारे नंबर्स होते हैं, जिनमें से एक नंबर होती है जो जिन्हें बोलते हैं हम रेशनल नंबर्स। तो रेशनल नंबर्स को डिफाइन किया गया है कि p by q के फॉर्म का नंबर होना चाहिए जिसमें q not equal to zero है। तो जीरो और वन के बीच में there are infinite number of rational numbers. One और टू के बीच में, टू और थ्री के बीच में, थ्री फोर के बीच में, four and five, five and six, six and seven, या इसके आगे जितने भी इंटरवल्स आ रहे हैं उन सब के बीच में रेशनल नंबर्स इनफाइनाइट होते हैं। लेकिन क्या कुछ ऐसे भी नंबर्स होते हैं जो जीरो और वन या जीरो माइनस वन या माइनस वन माइनस टू या फिर टू और थ्री, थ्री फोर, इन सब के बीच में ऐसे भी कोई नंबर होता है जो इन सभी के बीच में रेशनल ना हो? तो यस, पाइथागोरियंस ने बहुत पहले बता दिया था कि ऐसे नंबर्स एग्जिस्ट करते हैं, जिससे एक पाइथागोरियन थे हिपाकस, उनको फांसी दे दी गई। <laughs> ट्रेडिशनल सोसाइटी जानते ही हैं क्या होता है। तो यहां पर समझना है हमें कि जीरो और वन के बीच में पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं रिप्रेजेंट होने वाले नंबर्स होते हैं, तो कौन से होते हैं, कैसे फाइंड करेंगे? तो ध्यान दीजिएगा, इन सभी नंबर्स के बीच में फाइंड करेंगे बड़ी आसानी से, बस आपको ध्यान देना है। हमें बस करना क्या है कि देखना है कि वन का वन जो है किस नंबर का स्क्वायर रूट होता है। तो वन तो वन का ही होता है, यदि स्क्वायर रूट ऑफ वन लेंगे तभी तो वन आएगा। और टू किसका स्क्वायर रूट होता है, तो square root of four, two होता है स्क्वायर रूट ऑफ फोर, थ्री होता है square root of five nine, and this is square root of sixteen, this is square root of twenty five. ये मैं क्यों लिख रहा हूँ, जरूरी है ये तो समझना है आपको, समझिएगा ध्यान से। यहाँ पर अंडर रूट थर्टी सिक्स, ये होगा अंडर रूट फोर्टी नाइन। तो आप जानते हैं कि ये सारे नंबर्स ऐसे आते हैं।
तो जीरो और वन के बीच में कोई भी नंबर निकालने के लिए बहुत आसान है ये। तो आपको क्या करना है कि कोई एक रेशनल नंबर लेनी है जो जीरो और वन के बीच में लाई करती है और उसका स्क्वायर रूट ले लेना है। वह नंबर जीरो वन के बीच में लाई करेगी। तो कौन सी वो नंबर होगी? जैसे one upon two. One upon two क्या है? जीरो और वन के बीच में एक रेशनल नंबर है। कोई भी प्रॉपर रेशनल नंबर, कोई भी प्रॉपर नंबर जीरो और वन के बीच में ही लाई करती है। तो one upon two will lie in zero और वन। लेकिन अंडर रूट ले लेंगे तो यह नंबर हो जाएगी इरेशनल और ये इरेशनल नंबर यहाँ पर लाई करेगी जीरो और वन के बीच में। ठीक ऐसे ही दूसरा निकालना होगा तो one upon three, one upon four नहीं ले सकते क्योंकि फोर को बाहर निकल जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा। तो ऐसे करके आप और भी फाइंड कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे लिख दें एक और one upon five root one upon six. इन सब के अलावा और भी लिख सकते हैं आप, जैसे कि three upon four under root आप लिख सकते हैं four upon five. Like this you can find infinite number of irrational numbers between this two. ये सारे के सारे यहीं लाई करते हैं। अब वो वन, देखिए वन और टू के बीच में कौन से Irrational Numbers हैं, तो यहाँ पर देखिए रूट वन और रूट फोर के बीच में जो नंबर्स आते हैं वो तो इसमें लाई करेंगे ही करेंगे। तो जो रूट वन और रूट फोर के बीच में लाई करते हैं वह है रूट टू और रूट थ्री, ये दोनों तो लाई करते ही करते हैं। और रूट टू और रूट थ्री जो है Irrational Numbers हैं क्योंकि इनको पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। रूट टू और थ्री के बीच में निकालना है तो इसी के आगे बढ़ते जाइए, root five, root six, root seven, root eight, ये सारे फोर नंबर जो हैं टू और थ्री के बीच में लाई करेंगे। क्या और भी नंबर्स हैं जो इनके बीच में लाई करेंगे या इनके बीच में लाई करेंगे? केवल यही सारे हैं? नहीं, और भी हैं। There are infinite number of irrational numbers between one and two. तो और भी फाइंड करते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे वन और फोर को ध्यान दीजिए, केवल ये वन और फोर जो स्क्वायर रूट के अंदर दिख रहा है उसको देखिए, और वन और टू के बीच में बहुत सारे नंबर्स फाइंड कर सकते हैं। कैसे? देखिए ऐसे, यहाँ पर वन और फोर के बीच में कोई भी एक नंबर लीजिए, जैसे थ्री, और थ्री के आगे कोई भी एक फ्रैक्शन लगा दीजिए, फ्रैक्शन मतलब कि वन अपॉन टू, और उसका स्क्वायर रूट ले लीजिए। This number is an irrational number which lie between one and two. और भी हम बहुत सारे ले सकते हैं, जैसे कि रूट में ले लीजिए three whole one upon four, this number also lies in this interval. वैसे ही ले लीजिए under root two whole two upon five, this number also lies in this. तो these are all irrational numbers which lies in between one and two.
तो देख रहे हैं यहाँ पर केवल ये अंडर रूट के अंदर देख करके हम फाइंड कर लिए, ठीक वैसे यहाँ भी फाइंड करेंगे। देखिए फोर और नाइन, फोर और नाइन को देखिए और उनके बीच में कोई भी एक नंबर लीजिए, जैसे फाइव ले लेते हैं, फोर और नाइन के बीच में फाइव है और अंडर रूट फाइव तो ऑलरेडी Irrational नंबर है। इसके अलावा हम यहाँ पर और सारे लिख लेते हैं, जैसे कि फाइव ले लीजिए और फिर होल करके वन अपान टू कर दीजिए, this number also lies in this, फिर अंडर रूट में six whole one upon three, कोई भी मतलब ऐसे आप बना सकते हैं, eight whole two upon three, this number also lies in this, under root nine whole four upon five, sorry ये नहीं लाई करेगा क्योंकि ये तो इसके आगे बहुत चला जाएगा। ओके ग्रेट, ये वाले नंबर हम नहीं लेंगे, नाइन नहीं लेंगे हम, यहाँ पर एट या सेवन या कुछ भी ऐसा लेकर के बना सकते हैं। सेवन ले सकते हैं, seven whole four upon five, this number also lies in this. तो आपको आइडिया लग रहा होगा कि कैसे फाइंड करेंगे, क्लियर। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखना है कि थ्री और फोर के बीच में कौन से नंबर्स होंगे। तो थ्री और फोर के बीच में नाइन और सिक्सटीन को देखिए बस। तो यहाँ पर ऑलरेडी आपको पता है कि नाइन के आगे होगा अंडर रूट टेन जो इसमें लाई करेगा, अंडर रूट इलेवन लाई करेगा, under root twelve, under root thirteen, under root fourteen, under root fifteen. ये सिक्स नंबर्स तो लाई करेंगे करेंगे, और भी बहुत सारे हैं, तो देयर आर इनफाइनाइट नंबर्स। <laughs> मतलब देखिए नाइन के आगे कोई भी नंबर लीजिए टेन, और यहाँ पे अंडर रूट के अंदर देखिए ऐसे लिखिए ten whole one upon two, तो this number will lie in three and four. फिर से लीजिए इसमें ten whole two upon three, कोई भी यहाँ पे फ्रैक्शन जोड़ना है बस आपको, तो मिक्स्ड फ्रैक्शन बना रहे हैं बस, इसको राउंड ऑफ करके आप इम्प्रॉपर देख सकते हैं कौन सा नंबर होगा। तो अंडर रूट यहाँ पे हो सकता है eleven whole four upon five, this number also lies in this. Similarly, you can find, uh, under root 15 whole one, any number, any 10 upon 11. <laughs> Okay, this number lies in this 3 and 4. This, these all are irrational. ऐसे ही करके आप infinite number of irrational number find कर सकते हैं। अब फोर और फाइव मुझे देखते हैं, देखिए एक तो डायरेक्टली दिख रहा है यहाँ पर सेवनटीन, फिर होगा under root eighteen, under root nineteen, फिर होगा under root twenty, under root twenty one, under root twenty two, under root twenty three, under root twenty four and under root twenty five नहीं होगा क्योंकि अंडर रूट ट्वेंटी फाइव तो फाइव ही है। अब इनके बीच में और भी देखते हैं, तो यहाँ पे एक नंबर मिल रही है हमें seventeen whole two upon three, ऐसे करके बनाना है अंडर रूट। अब देखिए कोई भी ले लीजिए, एटीन ले लीजिए, eighteen whole two upon five, ठीक है, बस यहाँ फ्रैक्शन ऐड करना है और यहाँ पे इन सभी को नंबर को लेना है। तो under root nineteen whole seven upon eight, ठीक है, इस तरह के numbers, under root twenty whole one upon two. तो this, these all numbers lie in four and five. तो फोर और फाइव के बीच में हम नंबर्स फाइंड कर रहे हैं बस। अब यहाँ देखिए फाइव और सिक्स के बीच में कौन कौन से नंबर्स होंगे, तो यहाँ पे ऑलरेडी दिख रहे हैं आपको under root twenty six, under root twenty seven, under root twenty eight, under root twenty nine, under root thirty, फिर under root thirty one, under root thirty two, under root thirty three, under root thirty four, under root thirty five. ये सारे नंबर्स होंगे इसके बीच में, फाइव और सिक्स के बीच में। और नंबर्स को फाइंड करने के लिए आपको बस फ्रैक्शंस ऐड करने हैं। Under root twenty six whole one upon two, this number will lie in this. केवल यहाँ पर देखिए कि ट्वेंटी फाइव और थर्टी सिक्स के बीच में कोई भी नंबर लीजिए और उसके आगे एक फ्रैक्शन जोड़िए, वो हो जाएगा एक रेशनल नंबर, और उसके पहले अंडर रूट जोड़ दीजिए वो हो जाएगा इरेशनल नंबर, और वही तो फाइंड करना था हमें। देखिए twenty seven whole five upon six, under root twenty eight whole one upon two. Like this you can find infinite number of rational numbers. तो this, these are all between five and six. ऐसे करके आप और भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर सिक्स और सेवन के बीच में, तो यहाँ पर ऑलरेडी आपको दिख रहा है अंडर रूट थर्टी सेवन होगा, under root thirty eight, under root thirty nine, under root forty, under root forty one, under root forty two, under root forty three, forty four, under root forty five, under root forty six, under root forty seven and under root forty nine या फोर्टी एट, और फोर्टी नाइन तो है ही। तो इस तरह के नंबर्स यहाँ पे लाई करेंगे। और भी नंबर्स फाइंड करने के लिए यहाँ पर लगाते रहिए। Thirty seven whole one upon two, this number will lie in that, forty seven whole four upon five, this number will also lie in six and seven. तो ये सारे नंबर्स आप फाइंड कर पा रहे हैं, देख रहे हैं सारे के सारे इरेशनल हैं, और यही मैजिक फार्मूला है। एक और फार्मूला है, ठीक है, एक और फार्मूला है <laughs> और मतलब कि आपने यहाँ लगाया है square root, square root, square root, square root. अब हमें क्या करना है कि वन का देखना है कि क्यूब रूट किस नंबर से करने पर आता है। जैसे हम यहाँ पर वन का क्यूब रूट ले सकते हैं, वन का क्यूब रूट लेंगे तो वन आएगा, टू, टू किस नंबर का क्यूब रूट लेने पर आएगा, तो यदि हम क्यूब रूट लेते हैं एट का, एट का यदि क्यूब रूट लेते हैं तो टू आएगा, थ्री का क्यूब रूट लेने पर क्या आएगा, और ट्वेंटी सेवन क्यूब रूट लेने पर, और यहाँ पर फोर का लेने पर अंडर रूट सिक्सटी फोर। ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पे क्या बताना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि ये under root under root under root के अलावा भी क्यूब रूट वाले भी इरेशनल नंबर होते हैं। मतलब कि यदि हम बताएं आपको, जैसे यहाँ पर जीरो वन के बीच में एक नंबर बताता हूँ आपको, ये नंबर जो होगा वन अपान टू ले लीजिए और यहाँ पे क्यूब रूट ले लीजिए। इसका मतलब जानते हैं ना क्या होता है, आप ये जानते होंगे वन अपान टू का यहाँ पे यदि क्यूब लेने पर इसका मतलब होता है कि वन अपान टू का पावर वन बाई टू लिया गया है, सॉरी वन बाई थ्री लिया गया है, इसका मतलब यही होता है। वैसे ही ठीक है, तो समझ गए होंगे। तो ऐसे करके देखिए यहाँ पे क्यूब रूट हो गया, फिर वैसे ही एक और नंबर ले सकते हैं, यहाँ पे टू बाई थ्री लीजिए और यहाँ पे क्यूब रूट लगा दीजिए। कोई भी प्रॉपर लीजिए जीरो वन के बीच में और उसमें क्यूब रूट लगा दीजिए, वो नंबर इरेशनल होगी ही होगी। फोर अपन फाइव ले लीजिए और उसमें क्यूब रूट लगा दीजिए, तो ये सारे के सारे इरेशनल हो गए। वैसे ही रूट वन और रूट फोर, यहाँ पे root one, cube root one और क्यूब रूट एट, इनके बीच में फाइंड कर सकते हैं। जैसे कि कैसे फाइंड करेंगे, under root cube root of two, cube root of two जो है वन और टू के बीच में लाई करता है, cube root of, cube root of three, cube root of four, cube root of five, cube root of six, ये सारे के सारे इसमें लाई करेंगे। ठीक है, तो आपको आइडिया मिल गया है कि कैसे फाइंड करेंगे Irrational Numbers को इन सभी के बीच में। तो देखिए टू और थ्री के बीच में फाइंड करना है तो यहाँ पर ऐड करते जाइए, under root cube root of five, cube sorry cube root of eight, यहाँ पर एट है ना, ध्यान दीजिएगा एट यहाँ पर ध्यान देना है, एट और यहाँ पर ट्वेंटी सेवन है, तो क्यूब रूट ऑफ एट हो गया, cube root of nine, cube root of ten, ऐसे ही क्यूब रूट ऑफ इलेवन, ठीक है, ये सारे के सारे नंबर्स टू और थ्री के बीच में लाई करेंगे और सारे के सारे इरेशनल हैं। देख रहे हैं कितने सारे फाइंड कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी है फाइंड करना Irrational Numbers को यहाँ पर। तो इसीलिए कहा जाता है कि किसी भी दो रेशनल नंबर के बीच में there are infinite number of rational numbers as well as irrational numbers. कोई भी दो नंबर लीजिए जैसे टू और थ्री, इनके बीच में इनफाइनाइट रेशनल भी हैं और इनफाइनाइट इरेशनल भी हैं। ठीक है, कोई भी दो रेशनल नंबर लीजिए या फिर कोई भी दो Irrational नंबर लीजिए, जैसे रूट टू ले लेते हैं, रूट थ्री ले लेते हैं, इनके बीच में यहाँ पर there are infinite number of rational numbers as well as irrational numbers.
ठीक है, यही पूरा कॉन्सेप्ट है रियल लाइन का, नंबर लाइन का। यदि आप ये वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो सच में मैं बताता हूँ कि you are the you are the brightest student, you want to learn mathematics, you want to understand it. यदि कोई भी डाउट अभी भी है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए कुछ। यदि आपको अच्छा लगा तब भी लिखिए कमेंट बॉक्स में।